खेले गूदे दाड़े संग, नाचे गूदे जुमे संग लललला, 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 ललललला मिल जुलकर हम काम करें तो हो जाएं सब दंग N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे उमंग, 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 उमंग उमंग में अब प्रस्तु थे कारिकम पॉस्टिक आहार आपके कारिकम आपके कारिकम अल्याव, एक रहा तो में पॉस्टिक करें वो देख रहे हो, वो समसे आगे दोड़ रहे वो हमारे स्कूल से ही है, वो ही प्रतम आएगा आरे, कैसे कह सकती हो तो, राजू दौर में बहुत तेज है, पिछले वर्ष भी वही प्रथम आया था तो क्या हुआ, विने भी बहुत तेज दौरता है, देखना इस बार वही प्रथम आएगा आरे, भाई, मैं कह रहा हूं न, राजू आएगा नहीं, नहीं भी नहीं आएगा, राजू आएगा, भाई, बहुत उश्यार है वो, पढ़ाई में भी बहुत तेज है मेरा अच्छा दोस्त है, वो आउसे मिलते हैं, चलो अरे, बधाई हो राजू, बधाई हो राजू, तुमने तो कमाली कर दिया, अच्छा ये है शुभा तुम तो बहुत तेज दोरते हो भई, मान गए तुमें, अब तो तुम से पूछना ही पड़ेगा, कि तुम कैसे इतना तेज दोरते हो, और इसके लिए क्या खास चीज खाते हो तुम ठीक क्या रही हो, ध्यान इस बात पर दो कि खा क्या रहे हो, क्या मतलब, मतलब ये है कि पॉस्टिक आहार लोगे, तो स्वस्थ और फूर्तिले अपने आप ही हो जाओगे, वरना कोपोशन के शिकार हो जाओगे, अरे रे भाईया, एक पल रुको तो, जरा सरल भाश क्या होता है, पॉस्टिक आहार वो होता है, जो हमें पॉस्टिक तत्व, जैसे प्रोटीन, कार्भोहाइड्रेट्स, चिकनाई, विटामिन और खने जिलावानादी देता है, लेकिन ये कॉपोशन होता क्या है, अच्छा, कॉपोशन, भाई ऐसा है, यदि हम नियम से पॉस कॉपोशन पूरा नहीं मिलना, मतलब कॉपोशन हो जाना, ऐसा ही न? बिलकुल सही, कॉपोशन के कारण हमारे अंदर बीमारीयों से लड़ने की टाकत कम हो जाती है, जिससे हम बार-बार बीमार पढ़ने, या अधिक समय तक बीमार रहने से भी, शरीर में पॉस्टिक तत् है और को पूशन सी बेमारी हो जाती है बेलकुल ठीक कहा रृवी इसे खोपूशन का चक्र कहते हैं यह चक्र एक बार चलना शुरू हो जाया ना तो बीमारियों साने कलना मुश्किल हो जाता है और अगर हम पॉश्टि कहार नाले तो क्या होगा तो हम कमजोर हो जाएंगे अपनी उम्र के हिसाब से विकास नहीं कर पाएंगे और हाँ हमारा दिमाग भी कमजोर रह जाएगा अच्छा हाँ हम चुड़ चुड़े हो जाएंगे ना ठीक से पढ़ाई कर पाएंगे और ना खेल खूच सकेंगे अच्छा तो यह बात है पर तुम ही यह सब किस ने बताया मुझे मेरी माने अच्छा तो फिर उन्होंने यह भी बताया होगा कि स्वस्थ रहने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए हाँ वो यह सब बताते भी हैं और बना कर खिलाती भी है मा कहती है बढ़ते बच्चों को दूद दही जरूर खाना पीना चाहिए हरी सबजियां और फल भी खाने चाहिए दालें सोया बीन लोभिया चना वगएरा प्रोटीन से भरे होते हैं और हाँ यादाया प्रोटीन मास मचली और अंडे में भी मिलता है पर रवी मैं तो अंडा मास मचली कुछ भी नहीं खाती तो क्या मुझे पौश्टिक आहार नहीं मिल सकता अरे भाई क्यों नहीं मिल सकता डालें हरी सबजियां सोया बीन वगएरा खाओ दूद पियो दही खाओ क्यों राजू मैं ठीक कह रहा हूं ना हा रवी बिल्कुल ठीक कह रहा हूं शाकाहारी लोग भी आसानी से पौश्टिक आहार खा सकते हैं हमें हरे पत्ते वाली सबजियां जैसे मूली अर्भी के पत्ते पालग चौलाई बथुआ मेथी सरसों का साग जो भी मौसम में आसानी से मिल सके हमें जरूर खाना चाहिए अच्छा राजू ये बताओ तुम और क्या-क्या खाते हो और बताता हूं जब कभी मुझे और मेरी छोटी बहन को भूग लगती है तो मा गुड चने और मुरमुरे खाने को देती हैं मा कहती है इनसे हड्डियां और मसूडे मजभूत होते हैं तो क्या तुम इतनी सब ची बदल कर खाते हैं और जानते हो गेहूं के अलावा कभी कभी बाजरा मक्का ज्वार और इनके सत्तू भी खा सकते हैं तो यह राज है तुम्हारी अच्छी जहत का जहीं कुल यही राज है अच्छी काहार सब खाएंगे खृष्ट बुश्ट हो जाएंगे बदल बदल कर खाना खाते रहते हैं सब हसते गाते मौस्टी काहार सब खाएंगे खृष्ट बुश्ट हो जाएंगे मौस्टी काहार सब खाएंगे खृष्ट बुश्ट हो जाएंगे मौस मी फल और सब सी खाएं तू तही भी सब पी जाएं पुष्टी का हार सब खाएंगे, रिष्ट पुष्ट हो जाएंगे गुण चना आना जौर दाले, खुशी खुशी से हम सब खाले पुष्टी का हार सब खाएंगे, रिष्ट पुष्ट हो जाएंगे पुष्टी का हार सब खाएंगे, रिष्ट पुष्ट हो जाएंगे पड़े कभी न हम वीमार, खाएं सदा, खाएं सदा, खाएं सदा पुष्टी का हार पुष्टी का हार